नीति शास्त्र विषयक हमारे आज के व्याख्यान का विषय है यूनानी नैतिक चिंतन परंपरा में सुकरात के नैतिक चिंतन का स्वरूप एवं उसकी महत्ता। सुकरात के नैतिक चिंतन विषयक आज के व्याख्यान में हम ये जानने का प्रयास करेंगे कि सुकरात के नैतिक चिंतन का स्वरूप क्या है, सुकरात एवं सोफिस्टवादी विचारधारा के नैतिक चिंतन में मूलभूत अंतर क्या है, सुकरात के प्रमुख नैतिक सिद्धांत कौन-कौन से हैं, यूनानी नैतिक चिंतन परंपरा में सुकरात के नैतिक चिंतन का क्या योगदान एवं महत्ता है तथा सुकरात के नैतिक चिंतन विषयक परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न कौन-कौन से हो सकते हैं। आज के व्याख्यान में हम इन महत्वपूर्ण बिंदुओं का विस्तृत विवेचन करेंगे। संपूर्ण ग्रीक दार्शनिक चिंतन परंपरा में सुकरात युग को यूनानी नैतिक चिंतन परंपरा का स्वर्णिम काल माना जाता है। सुकरात युग में जिन दार्शनिक एवं नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों की स्थापना एवं प्रतिपादन हुआ, उन्होंने न केवल तत्कालीन यूनान को प्रभावित किया, अपितु संपूर्ण वैश्विक दार्शनिक चिंतन परंपरा में इन दार्शनिक एवं नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों की अहम भूमिका है। सुकरात, सुकरात के शिष्य प्लेटो, प्लेटो के शिष्य अरस्तु ने जिन दार्शनिक एवं नैतिक सिद्धांतों का प्रतिपादन किया, उन्होंने तत्कालीन यूनान के साथ-साथ संपूर्ण वैश्विक दार्शनिक चिंतन परंपरा को भी प्रभावित किया। सुकरात सॉफिस्टों के ही समकालीन महान दार्शनिक एवं विचारक हुए, किंतु सुकरात का सॉफिस्टवादी दार्शनिक विचारधारा एवं नैतिक विचारधारा के साथ पर्याप्त मतभेद रहा। सुकरात के दार्शनिक विचार एवं नैतिक विचारों तथा सॉफिस्टवादी विचारधारा के दार्शनिक एवं नैतिक विचारधारा में पर्याप्त अंतर है। जहां सॉफिस्टवादी विचारधारा जो है दर्शन का मुख्य उद्देश्य व्यवहारिक जीवन की सफलता को स्वीकार करते हैं। सॉफिस्ट जो हैं तत्कालीन यूनान में व्यावसायिक शिक्षक हुए, जो तत्कालीन यूनान के नागरिकों को सफल सामाजिक जीवन व्यतीत करने के लिए व्यवहारिक शिक्षा प्रदान किया करते थे। अतः सॉफिस्टों के मतानुसार व्यवहारिक जीवन की सफलता ही दर्शन का मुख्य उद्देश्य है, किंतु सुकरात जो हैं उनके मतानुसार दर्शन का उद्देश्य व्यवहारिक जीवन की सफलता नहीं, अपितु दर्शन का जो मुख्य उद्देश्य है सत्य या ज्ञान की खोज है। इसी प्रकार नैतिकता के क्षेत्र में भी सुकरात एवं सोफिस्टों की विचारधारा में पर्याप्त अंतर है। सोफिस्टों ने नैतिकता के क्षेत्र में किसी महत्वपूर्ण पुस्तक की रचना नहीं की, नहीं ऐसे सर्वमान्य नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों की स्थापना की जो अपने आप में निरपेक्ष रूप से शुभ हों। सोफिस्टवादी जो विचारधारा थी वह नैतिकता के क्षेत्र में मानवीय भावनाओं, इच्छाओं को महत्व देते हुए उन्होंने जिन नैतिक नियमों एवं सिद्धांतों की स्थापना या प्रतिपादन किया, वे व्यक्तिनिष्ठवाद, सापेक्षवाद और संशयवाद के पर आधारित हैं। इस प्रकार सोफिस्टों की जो नैतिकतावादी विचारधारा है वह सामान्यतः सापेक्षवादी, व्यक्तिनिष्ठवादी और सापे संशयवादी है। किंतु सुकरात जो है सोफिस्टों की इस नैतिक विचारधारा से सहमत नहीं थे। सुकरात की मान्यता है कि नैतिकता कभी भी मानवीय भावनाओं एवं इच्छाओं पर आधारित नहीं हो सकती। नैतिक नियम जो हैं सदैव सर्वमान्य एवं निरपेक्ष रूप से शुभ होने चाहिए। सुकरात ऐसे नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों के समर्थक रहे जो मनुष्य होने के नाते प्रत्येक मनुष्य पर समान परिस्थितियों में एक समान रूप से क्रियान्वित हो, उसका उचित मार्गदर्शन कर सके। सुकरात नैतिकता के क्षेत्र में वस्तुनिष्ठवाद, सर्वमान्य सर्वमान्यतावाद एवं निरपेक्षा निरपेक्षतावाद के समर्थक रहे। सुकरात जो है नैतिकता के क्षेत्र में ज्ञान को ही सर्वोच्च सद्गुण के रूप में स्वीकार करते हैं। सुकरात के विषय में सामान्यतः ये धार्मिक वाणी की गई कि सुकरात मनुष्यों में सर्वाधिक बुद्धिमान एवं ज्ञानी व्यक्ति है। जब सुकरात से इस कथन के विषय में चर्चा की जाती तो सुकरात कहते कि वे इस अर्थ में ज्ञानी हैं कि उन्हें अपने अज्ञान का ज्ञान है। सामान्य मनुष्य अज्ञानी होते हुए भी स्वयं को ज्ञानी स्वीकार करता है, किंतु सुकरात सदैव किसी भी विषय वस्तु के विषय में ये कहा करते थे कि मैं कुछ नहीं जानता। विनम्रतापूर्वक अपनी अनभिज्ञता को व्यक्त कर सुकरात सदैव ज्ञान के लिए प्रयत्नशील रहते थे। यही कारण है कि सुकरात जो है ज्ञान को सर्वोच्च नैतिक सद्गुण के रूप में स्वीकार करते हैं। सुकरात की मान्यता है कि जीवन और जगत के विषय में मनुष्य का ज्ञान अत्यंत सीमित है, अतः प्रत्येक मनुष्य को अपने ज्ञान की सीमितता एवं अनभिज्ञता को स्वीकार कर सदैव सत्य एवं ज्ञान की खोज के लिए प्रयत्नशील रहना चाहिए।
सुकरात ने जिन दार्शनिक एवं नैतिक विचारों का प्रतिपादन किया, उन्होंने तत्कालीन यूनान में जो है एक नैतिक चेतना को जागृत किया। तत्कालीन यूनान में सामाजिक, धार्मिक एवं राजनीतिक क्षेत्र में विभिन्न मत प्रचलित थे और इन विभिन्न मतों में परस्पर संघर्ष हुआ करते थे। सुकरात जो है सामाजिकता, धार्मिकता एवं नैतिकता के क्षेत्र में सर्वमान्य नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों का समर्थन करते थे। सुकरात की दार्शनिक एवं वैचारिक क्रांति के परिणाम स्वरूप जब युवाओं में नैतिक चेतना जागृत होकर वे तत्कालीन यूनान की जो सामाजिक, धार्मिक और राजनीतिक नियम थे उनका विरोध करने लगे, तो सुकरात के जो विरोधी थे उन्होंने सुकरात पर तीन आरोप लगाए। सुकरात पर तत्कालीन यूनान के प्रशासन ने इन तीन आरोपों को निर्धारित किया। ये तीन आरोप इस प्रकार हैं कि सुकरात जो हैं यूनान के राष्ट्रीय देवताओं की उपेक्षा कर रहे हैं। सुकरात यूनान के राष्ट्रीय देवताओं के स्थान पर कल्पित देवताओं की स्थापना कर रहे हैं और सुकरात जो है यूनान के नागरिकों को, विशेष रूप से युवाओं को गुमराह कर रहे हैं। सुकरात पर जब ये तीन अभियोग निर्धारित किए गए तो सुकरात से इनका स्पष्टीकरण या सुकरात से अप, अपना स्पष्टीकरण मांगा गया तो सुकरात ने इन तीनों आरोपों को खारिज करते हुए कहा कि उन्होंने ऐसा कोई भी कार्य नहीं किया है। वस्तुतः सुकरात पर जो ये आरोप लगाए गए थे वे निराधार हैं, क्योंकि सुकरात ने न तो तत्कालीन यूनान के जो देवता थी उनकी उपेक्षा की। सुकरात की मान्यता यह थी कि ईश्वर जो सर्वज्ञ, सर्वशक्तिमान, सर्वव्यापक है वह एक है और जो ये नगर देवता हैं उसके विभिन्न स्वरूप मात्र हैं। इसी प्रकार सुकरात ने तत्कालीन यूनान के नागरिकों को, विशेष रूप से युवाओं को गुमराह नहीं किया था। सुकरात जो है सामाजिक, राजनीतिक, धार्मिक एवं नैतिकता के क्षेत्र में सर्वमान्य सिद्धांतों एवं आदर्शों के समर्थक रहे और वे इन्हीं आदर्शों और सिद्धांतों के द्वारा युवाओं को प्रेरित कर रहे थे। सुकरात पर ये जो आरोप लगाए गए, जो आरोप निर्धारित किए गए, वे निराधार थे। सुकरात ने न्यायालय के समक्ष इन आरोपों के स्पष्टीकरण में जो भाषण दिया, इस भाषण की व्याख्या प्लेटो ने अपनी प्रसिद्ध रचना एपोलॉजी में की है। सुकरात अपने भाषण में कहते हैं कि हे एथेंस वासियों, मैं आपका आदर, सम्मान एवं आपसे स्नेह करता हूँ।
किंतु आज मैं आपकी आज्ञा मानने की अपेक्षा मैं ईश्वरीय आज्ञा को स्वीकार करूँगा। मुझमें जब तक जीवन शक्ति है, मैं दार्शनिक उपदेश देता रहूँगा और उनके अनुरूप आचरण करता रहूँगा। आत्मा अमर है, शरीर जो है आत्मा के लिए बंधन स्वरूप है। जो मनुष्य इस जीवन में नैतिक जीवन व्यतीत करता है, उसके लिए परलोक में कोई भय नहीं है। अब वियोग का समय आ गया है, हम अपने अपने पथ की ओर अग्रसर होंगे, मैं मृत्यु की ओर और आप जीवन की ओर। इनमें से कौन सा श्रेष्ठ है, इसका निर्धारण तो ईश्वर ही कर सकता है। इस प्रकार जब सुकरात को मृत्युदंड की सज़ा दी गई तो सुकरात ने अपने इस भाषण के माध्यम से अपने जो विचार हैं उनको व्यक्त किया। सुकरात का संपूर्ण जीवन, सुकरात के दार्शनिक एवं उन नैतिक नियमों का सुकरात ने अपने संपूर्ण जीवन में पालन किया जिनका वो उपदेश देते रहे। सुकरात ने मृत्युदंड से पलायन करने की अपेक्षा मृत्युदंड को स्वीकार किया। जब सुकरात के लिए मृत्युदंड निर्धारित किया गया तो सुकरात के शिष्य अत्यंत व्यथित हुए और वे सुकरात से आग्रह करने लगे कि सुकरात इस मृत्युदंड से पलायन कर जाए, क्योंकि सुकरात के शिष्यों की ये मान्यता थी कि सुकरात जैसे महान विचारक का उदय सदियों में हुआ करता है। सुकरात के जीवन की सुरक्षा संपूर्ण यूनान के लिए हितकारी थी। अतः सुकरात के शिष्यों ने जो है उन्हें इस मृत्युदंड से पलायन करने का आग्रह किया, किंतु सुकरात ने सहजतापूर्वक इसे अस्वीकार करते हुए कहा कि जिन नैतिक नियमों एवं दार्शनिक सिद्धांतों का मैंने अपने जीवन में पालन किया या जिनका आचरण किया, उनके विपरीत में आचरण नहीं कर सकता और इस मृत्युदंड से मैं पलायन नहीं करना चाहता। सुकरात ने कहा कि मृत्यु से भयभीत होने की कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ये शरीर जो है इस आत्मा के लिए बंधन स्वरूप है और जो मनुष्य अपने जीवन में नैतिक जीवन के अनुरूप आचरण करता है उसके लिए परलोक में कोई भय नहीं है, अपितु उसके लिए परलोक में आनंद ही है। इस प्रकार सुकरात अपने शिष्यों के मृत्यु के प्रति भय का निराकरण करते हुए सहजतापूर्वक सुकरात ने विषपान कर लिया। सुकरात के विषपान के साथ ही सुकरात की देह का अंत हो गया, किंतु सुकरात ने जिस दार्शनिक एवं वैचारिक क्रांति को जन्म दिया उसने तत्कालीन यूनान में अरस्तु और प्लेटो जैसे महान शिष्यों का उदय हुआ और इस काल में जिन दार्शनिक एवं नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों की स्थापना हुई, उन्होंने न केवल तत्कालीन यूनान को अपितु संपूर्ण वैश्विक चिंतन परंपरा में इन दार्शनिक एवं नैतिक नियमों एवं सिद्धांतों की अहम भूमिका रही और संपूर्ण पाश्चात्य दार्शनिक चिंतन परंपरा सुकरात, प्लेटो और अरस्तु के विचारों से निरंतर प्रभावित होती रही। नैतिकता के क्षेत्र में सुकरात की मान्यता यह थी कि नैतिकता के दृष्टिकोण से सर्वोच्च सद्गुण जो है वह ज्ञान है। ज्ञान को ही सर्वोच्च सद्गुण के रूप में स्वीकार करते हुए सुकरात ने अपने प्रमुख सिद्धांत ज्ञान ही सद्गुण है का प्रतिपादन किया। सुकरात का जो ये सिद्धांत है, इसमें जो ज्ञान शब्द है वह ज्ञान शब्द एक व्यापक अवधारणा है। यहाँ ज्ञान केवल सैद्धांतिक एवं तार्किकता के अर्थ में नहीं आया है या तथ्यात्मक जानकारी के अर्थ में नहीं आया है। ज्ञान एक व्यापक अवधारणा है। ज्ञान मनुष्य की वह विवेक शक्ति है जिसके द्वारा वह शुभ अशुभ, उचित अनुचित, सत्य असत्य, न्याय अन्याय के मध्य भेद करने की क्षमता रखता हो और उनके लिए सतत प्रयत्नशील रहता हो। सुकरात के मतानुसार मनुष्य को जब शुभ, उचित, न्याय, सत्य का ज्ञान हो तभी वह सदैव सद्गुणों के अनुरूप आचरण कर सकता है। सुकरात की मान्यता है कि प्रत्येक मनुष्य जो है शुभ की इच्छा करता है, किंतु शुभ के लिए मनुष्य को शुभ का ज्ञान होना आवश्यक है। सुकरात की मान्यता है कि जानबूझकर कोई मनुष्य अशुभ की इच्छा नहीं करता। यदि कोई मनुष्य अशुभ की इच्छा करता है या कोई अनुचित कर्म करता है तो इसका कारण यही है कि उसे शुभ और उचित का ज्ञान नहीं है। इस प्रकार सुकरात जो है अज्ञान को ही समस्त बुराइयों और दुखों का कारण मानते हैं और सुकरात की मान्यता है कि मनुष्य को सदैव अपने इस अज्ञान का निराकरण करने के लिए प्रयत्नशील रहना चाहिए। सुकरात ने तार्किकता के आधार पर ज्ञान ही सद्गुण है का प्रतिपादन करते हुए स्पष्ट किया कि प्रत्येक मनुष्य जो है सुख या आनंद चाहता है। सुख या आनंद के लिए मनुष्य को शुभ कर्म करना आवश्यक है, किंतु शुभ कर्मों के लिए शुभ कर्मों का ज्ञान होना आवश्यक है। अतः ज्ञान ही सर्वोच्च सद्गुण है। सुकरात जो की मान्यता है कि ये मनुष्य को जो ज्ञान है ये सर्वोच्च सद्गुण नैतिकता के रूप में है। सुकरात की ये भी मान्यता है कि जो सद्गुण हैं वे शिक्षणीय हैं। मनुष्य को सद्गुणों की पर्याप्त शिक्षा देकर उसे सद्गुणी बनाया जा सकता है। जिस प्रकार रसायन शास्त्र, भौतिक शास्त्र, गणित आदि विषयों की शिक्षा प्रदान कर की जा सकती है, उसी प्रकार मनुष्य को सद्गुणों की शिक्षा भी प्रदान की जा सकती है। सुकरात जो है मनुष्य के लिए सद्गुणों को शिक्षणीय स्वीकार कर, मनुष्य को सद्गुणों के अनुरूप आचरण कर और उसे शिक्षा प्रदान कर सद्गुणी बनाने के समर्थक रहे हैं। सुकरात की मान्यता है कि जितने भी सद्गुण हैं वे सभी सद्गुण ज्ञान के ही स्वरूप हैं, अर्थात विभिन्न सद्गुणों में और ज्ञान में कोई पारस्परिक विरोध नहीं है। विवेक, साहस, संयम, न्याय, सत्य आदि जो सद्गुण हैं वे ज्ञान के ही विभिन्न रूप हैं। इस प्रकार ज्ञान को ही प्रमुख सद्गुण एवं अन्य सद्गुणों को ज्ञान का ही स्वरूप मानने के कारण सुकरात का यह सिद्धांत जो है सद्गुणों की एकता का सिद्धांत कहलाता है। सुकरात के इस नैतिक चिंतन से ये स्पष्ट है कि सुकरात जो है ज्ञान को सर्वोच्च सद्गुण के रूप में स्वीकार करते हैं। सुकरात के मतानुसार सद्गुण जो हैं शिक्षणीय हैं। ज्ञान और विभिन्न सद्गुणों में कोई पारस्परिक मतभेद और विरोध नहीं है। ज्ञान जो है वही सर्वोच्च सद्गुण है। सुकरात के ज्ञान ही सद्गुण है एवं सद्गुणों की एकता के सिद्धांत की विभिन्न दार्शनिकों ने आलोचना की है। सुकरात के शिष्य प्लेटो और प्लेटो के शिष्य जो अरस्तु हुए, उन्होंने ज्ञान ही सद्गुण की आलोचना करते हुए कहा कि जब सुकरात ये कहते हैं कि ज्ञान ही सर्वोच्च सद्गुण है, तो सुक्र अरस्तु कहते हैं कि सद्गुणी होने के लिए केवल किसी विषय वस्तु का ज्ञान होना ही पर्याप्त नहीं है, अपितु मनुष्य को सद्गुणी होने के लिए उन सद्गुणों के अनुरूप अपने जीवन में आचरण करना भी आवश्यक है। अतः अरस्तु की मान्यता है कि ज्ञान होना ही सद्गुणी होने के लिए पर्याप्त नहीं है, अपितु सद्गुणी होने के लिए मनुष्य को उन सद्गुणों को अपने व्यवहारिक जीवन में क्रियान्वित करने की आवश्यकता है। किंतु यदि हम सुकरात का संपूर्ण जीवन देखें तो ये अरस्तु की आलोचना तर्कसंगत नहीं लगती, क्योंकि सुकरात ने दार्शनिक एवं नैतिक क्षेत्र में जिन नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों की स्थापना की या जिस ज्ञान के सुकरात समर्थक रहे, वह केवल सैद्धांतिक या तथ्यात्मक ज्ञान नहीं है। सुकरात का स्वयं का जीवन इसका ज्वलंत उदाहरण है कि सुकरात ने जिन दार्शनिक एवं नैतिक नियमों का प्रतिपादन किया, उनके अनुरूप या जिन सर्वमान्य नैतिक नियमों को उन्होंने स्वीकार किया, उनके लिए वे सतत प्रयत्नशील रहे। सुकरात ने मृत्युदंड को स्वीकार कर लिया, किंतु उससे पलायन नहीं किया। इस प्रकार जब सुकरात ये कहते हैं कि ज्ञान ही सद्गुण है, तो यहाँ ज्ञान जो है तथ्यात्मक एवं केवल सैद्धांतिक जानकारी नहीं है, अपितु ज्ञान एक व्यापक अवधारणा है जो मनुष्य को उचित अनुचित, शुभ अशुभ, सत्य असत्य, न्याय अन्य के अन्याय के मध्य भेद करने की क्षमता प्रदान कर उसके अनुरूप आचरण करने के लिए प्रेरित करती है।
इसी प्रकार सुकरात के जो सद्गुणों की एकता का सिद्धांत है, जिसमें सुकरात ने यह स्पष्ट किया कि जो विभिन्न सद्गुण हैं वे ज्ञान के ही विभिन्न रूप हैं, अर्थात विभिन्न सद्गुणों में और ज्ञान में जो है पारस्परिक कोई विरोध नहीं है। इसकी आलोचना ये की जाती है कि किसी मनुष्य में एक सद्गुण होने से उसमें अन्य सद्गुण हो ये आवश्यक नहीं है। जैसे कोई मनुष्य साहसी होते हुए भी अन्यायी हो सकता है, किंतु यहाँ ये स्पष्ट करना आवश्यक है कि साहसी और जो अन्यायी है, साहसी व्यक्ति अन्यायी हो सकता है, क्योंकि साहसी जो है, साहसवान होना एक सामान्य सद्गुण है, किंतु जब सुकरात ज्ञान की बात करते हैं तो ज्ञान एक सामान्य सद्गुण नहीं है। ज्ञान का यहाँ अभिप्राय यही है कि जो उचित अनुचित, शुभ अशुभ और सही गलत है उसके मध्य निर्णय करने की क्षमता हो। अतः ज्ञान एक व्यापक सद्गुण है जिसके अंदर अन्य समस्त सद्गुण समावेशित हो जाते हैं। अतः जो व्यक्ति वास्तव में ज्ञानी होगा वह कदी कदापि नैतिक नियमों का या नैतिक सद्गुणों के विपरीत आचरण नहीं कर सकता। सुकरात के नैतिक चिंतन में जो ये दो प्रमुख सिद्धांत हैं, इसके अतिरिक्त सुकरात की ये मान्यता है कि प्रत्येक मनुष्य जो है सुख या आनंद की इच्छा करता है, किंतु सुकरात का मत है कि मनुष्य वास्तविक सुख और आनंद की प्राप्ति तभी कर सकता है जब वह सदैव सद्गुणों के अनुरूप आचरण करे। यद्यपि सुकरात ने सुख और आनंद में कोई अंतर नहीं किया, किंतु सुकरात का जो चिंतन है उससे ये स्पष्ट होता है कि सुख जो है सुख जो है वह शारीरिक सुखों तक ही सीमित है, किंतु आनंद का संबंध जो है बौद्धिक और मानसिक विषयों से है और सुकरात जो है सदैव बौद्धिक और मानसिक आनंद को प्राथमिकता प्रदान किया करते थे, क्योंकि सुकरात के मतानुसार केवल भौतिक सुख सुविधाओं को एकत्रित करके ही मनुष्य वास्तविक या शाश्वत आनंद को प्राप्त नहीं कर सकता। मनुष्य शाश्वत आनंद तो मन की शांति और आत्मा की शुद्धि के द्वारा ही प्राप्त कर सकता है। अतः मनुष्य को सदैव <clears throat> अतः मनुष्य को सदैव अपनी मन की शांति और आत्मा की शुद्धि के लिए प्रयत्नशील रहना चाहिए। सुकरात के मतानुसार मन की शुद्धि के लिए यह आवश्यक है कि मनुष्य अंतर्मुखी हो, निरंतर ज्ञान के लिए प्रयत्नशील रहे। यही कारण है कि सुकरात ने ज्ञान को सर्वोच्च सद्गुण के रूप में स्वीकार किया। अतः जो मनुष्य अपने जीवन में आनंद या सुख की इच्छा करता है उसे सदैव सद्गुणों के अनुरूप आचरण करना आवश्यक है। सुकरात वास्तविक आनंद के लिए विवेक शक्ति, आत्मनियंत्रण एवं कर्तव्य निष्ठा को आवश्यक मानते हैं।
सुकरात के मतानुसार कोई भी मनुष्य अपने जीवन में शाश्वत आनंद तभी प्राप्त कर सकता है जब उसमें पर्याप्त विवेक शक्ति हो, अर्थात मनुष्य में उचित अनुचित, शुभ अशुभ, सही गलत के मध्य निर्णय करने की क्षमता होनी चाहिए, तभी वह सदैव शुभ और उचित की ओर अनुमुख उन्मुख हो सकता है और अशुभ का त्याग कर सकता है। इसी प्रकार सुकरात के मतानुसार मनुष्य के जीवन में वास्तविक आनंद के लिए आवश्यक है कि उसे अपनी भावनाओं, इच्छाओं और वासनाओं पर पर्याप्त नियंत्रण करने के लिए उसमें क्षमता होनी चाहिए, अर्थात मनुष्य में संयम या आत्मनियंत्रण होना चाहिए जिसके द्वारा वह अपनी भावनाओं, इच्छाओं और वासनाओं पर उचित नियंत्रण कर सके। क्योंकि भावनाएँ, इच्छाएँ और वासनाएँ जो हैं सामान्यतः मनुष्य के को नैतिकता से विमुख करती हैं। नैतिक जीवन के लिए आवश्यक है कि मनुष्य अपनी विवेक शक्ति का सदुपयोग कर सदैव इन भावनाओं, इच्छाओं और वासनाओं को अपनी विवेक शक्ति के द्वारा नियंत्रित करे। अतः सुकरात के मतानुसार विवेक शक्ति के साथ साथ आत्मनियंत्रण या संयम जो है वह भी शाश्वत आनंद का मूलभूत आधार है। सुकरात विवेक शक्ति और आत्मनियंत्रण के साथ साथ कर्तव्य निष्ठा को भी शाश्वत आनंद का आधार स्वीकार करते हैं। सुकरात के मतानुसार जो भी मनुष्य इस जीवन में आनंद प्राप्त करना चाहता है उसे सदैव कर्तव्यनिष्ठ होना चाहिए। सुकरात का स्वयं का जीवन इसका उदाहरण है कि सुकरात ने सदैव अपने कर्तव्यों का पालन कर यूनान में अपने दार्शनिक एवं नैतिक नियमों एवं सिद्धांतों के लिए वे सदैव प्रयत्नशील रहे और जिन दार्शनिक एवं नैतिक नियमों सिद्धांतों का उन्होंने समर्थन किया उनका उन्होंने अपने व्यवहारिक जीवन में भी क्रियान्वित किया। सुकरात ने जो उन पर मृत्युदंड का आरोप लगाया उसको स्वीकार किया, किंतु उससे पलायन करना उन्होंने जो है स्वीकार नहीं किया, क्योंकि सुकरात के मतानुसार सच्ची नैतिकता इसी में है कि मनुष्य जिन नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों को जो सर्वमान्य हों उनके अनुरूप जब आचरण करे तभी वास्तव में मनुष्य नैतिक हो सकता है। इस प्रकार सुकरात ने विवेक शक्ति, आत्मनियंत्रण, कर्तव्य निष्ठा और सद्गुणों के माध्यम से मनुष्य के जीवन में शाश्वत आनंद की व्याख्या की है। सुकरात ने जिन नैतिक नियमों, सिद्धांतों एवं आदर्शों का प्रतिपादन किया उन्होंने तत्कालीन यूनान में एक वैचारिक क्रांति को जन्म दिया और इस वैचारिक क्रांति के परिणाम स्वरूप ही तत्कालीन यूनान में प्लेटो और अरस्तु जैसे महान दार्शनिकों का उदय हुआ, जिन्होंने जैसा कि हमने स्पष्ट किया कि तत्कालीन यूनान के साथ साथ संपूर्ण वैश्विक दार्शनिक चिंतन परंपरा को भी प्रभावित किया। आज के व्याख्यान में हम सुकरात के नैतिक चिंतन विषयक कुछ जो महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, वे इस प्रकार हैं। सुकरात के नैतिक चिंतन की यूनानी नैतिक चिंतन परंपरा में क्या महत्ता है, उसे स्पष्ट कीजिए। सुकरात की प्रमुख सिद्धांत ज्ञान ही सद्गुण है की व्याख्या कीजिए। सद्गुणों की एकता के सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, उसकी व्याख्या कीजिए। सुकरात ज्ञान को सर्वोच्च सद्गुण के रूप में क्यों स्वीकार करते हैं, इस विषय में अपना मत स्पष्ट कीजिए।